सपना एक देखेंगे मुश्किलें हज़ार आएगी, सपना एक देखेंगे मुश्किलें हज़ार आएगी, लेकिन वो मंजर भी बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी।
हौसलों में पंख लगा आसमां उड़ जाने की ख्वाहिशें है आँखों में देश भर छा जाने की। उम्मीद है उम्मीद है उम्मीद है उम्मीद है।
Inspiring stories of humans.
नमस्ते शाहरुख जी, स्वागत है आपका हमारे talkshow अरब Talks में।
नमस्ते, thank you.
तो आप थोड़ा अपने बारे में बताएं ताकि हमारी जो ऑडियंस आपको देख रही है वो आपको पहचान जाए।
उस बैकग्राउंड से आते हैं, मिडिल क्लास फैमिली से, जो अपना पैशन फॉलो करना चाहते हैं वो नहीं कर सकते, उस बैकग्राउंड से हूँ।
हाँ, वो तो है ही।
तो वहाँ से स्पोर्ट्स स्टार्ट किया। उससे पहले मैंने अपना बीटेक किया, इंजीनियरिंग किया है।
अच्छा।
उसके बाद मैं एट लास्ट यहाँ पर अभी बीपीएड किया है मैंने।
अच्छा।
जब मेरे जितने भी टीचर्स और जो भी थे उन्होंने मेरे को इसके लिए इंस्पायर किया कि आप बीपीएड कीजिए।
हम्म हम्म।
उससे उसके साथ मैंने इंजीनियरिंग के बाद मैंने एनआईएस किया और एनआईएस के बाद मैंने एमएस धोनी क्रिकेट एकेडमी के साथ असिस्टेंट कोच का एक सर्टिफिकेशन कोर्स भी किया है।
अच्छा। अच्छा। तो अभी आपने मेंशन किया एनआईएस के बारे में, तो एनआईएस में घुसना एक बहुत डिफिकल्ट होता है, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
जी। एनआईएस में जाना एक ड्रीम होता है। जो अपना कोचिंग करना चाहते हैं उनके लिए एक ड्रीम है कि वो एनआईएस जाके, एनआईएस जैसी जगह पे जाके ट्रेनिंग लें।
हम्म।
वहाँ पे हाईली क्वालिफाइड कोचेज़ होते हैं, वो आपको थ्रू आउट पूरे ईयर उस गेम की पर्टिकुलर एक एक बारीकी बताते हैं।
राइट।
उसमें आपको जितनी भी आपकी बॉडी की जितनी भी एक एक मसल्स है उसके बारे में से लेके जितने भी गेम से रिलेटेड आपके रूल्स रेगुलेशंस हैं वो तक सारी चीज़ें वहाँ सिखाई जाती है और एक एक बारीकी सिखाई जाती है।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो वहाँ पे जाना एक ड्रीम है सबके लिए जो भी कोचिंग करना चाहते हैं।
हम्म।
तो वहाँ के लिए जो भी प्लेयर्स हैं जिन्होंने अपने एक लेवल तक क्रिकेट खेला है या जो भी गेम खेला है वो अप्लाई करते हैं। फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होते हैं, उसके बाद वहाँ से आपको एन आई एस सर्टिफिकेशन या जो थ्रू आउट आपके डिप्लोमा कोर्स है उसके लिए आपको कॉल आ जाता है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो आप cricketer हैं और आप अभी करेंटली खेलगांव में ऑपरेट कर रहे हैं और पोस्टेड हैं।
जी। जी।
तो अभी हमने सुना था कि जो खेलगांव का एक इंटरनेशनल कुछ स्टेडियम आ रहा था, तो उसका क्या सीन है?
जी जी जी। अभी जो हमारे कलेक्टर सर आए हैं उन्होंने इसको बहुत अच्छे लेवल पे स्पोर्ट्स को तवज्जो दी है। अभी आके उन्होंने हमारे उदयपुर की चारों दिशाओं में स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए हर एक दिशा में स्पोर्ट्स रिलेटेड एक एक जितने भी, जैसे कि हमारे यहाँ पर खेलगांव है, खेलगांव का स्टेडियम बहुत टाइम से काम रुका हुआ था, तो उनको भी उन, उसको भी उन्होंने अच्छे लेवल पे लेके आ गए हैं।
अच्छा। हम्म।
अभी वहाँ पर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के विकेट्स बन चुके हैं, स्प्रिंकलर सिस्टम्स और सारी चीज़ें रेडी हो चुकी है, बस घास लगना बाकी है उसमें, और बाकी खेलने के लिए ऑलमोस्ट तीन तीन से चार मंथ्स में वो रेडी हो जाएगा प्लेयर्स के लिए।
अच्छा। अच्छा। सो आपने खेलगांव का मेंशन किया, तो खेलगांव में और भी खूब सारे स्पोर्ट्स है अपार्ट फ्रॉम क्रिकेट, तो अगर कोई जाना चाहे तो कौन-कौन से स्पोर्ट्स वो खेल सकता है?
जी। जी जी। अभी हमारे खेलगांव के अंदर हमारे पास लॉन टेनिस है, बास्केटबॉल है, स्विमिंग है, आर्चरी है, शूटिंग रेंज है हमारे पास वहाँ पर खेलगांव में, स्केटिंग रिंग है, स्विमिंग पूल है, जूडो है और जिम है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो हमारे पास ये गेम्स हैं जिसमें प्लेयर्स अपना आके पार्टिसिपेट कर सकता है, खेल सकता है। क्योंकि अभी समर्स भी आ गए हैं, बच्चों के एग्ज़ाम्स भी ख़त्म हो गए हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड रहते हैं तो वो अदर जगह जाने से बढ़िया कि जो खेलगांव डेवलप हो रहा है तो उसके साथ जुड़ेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, उन लोगों नया एक्सपोजर मिलेगा और स्टैंडर्ड इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के सारे हमारे ग्राउंड है, जहाँ पे हमारे पास हॉकी भी है जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बना हुआ है।
हम्म। एक्सपोजर मिलेगा। हाँ। तो अभी तक आप कहाँ कहाँ पर खेले हो?
जैसे कि क्रिकेट ने एक स्पोर्ट्स पर्सन को वो सब जगह घुमा सकता है, free of cost, free of cost.
हम्म। right right हाँ right free of cost
और जैसे कि स्कूल्स टूर्नामेंट्स हो गए तो वो आपको आपके डिस्ट्रिक्ट्स की जो भी हैं, उसके बाद आपको स्टेट की जो भी चीज़ें हैं वो वहाँ ले जा सकता है। तो ऑलमोस्ट राजस्थान में सब जगह
पहुंच चुके हो।
खेल चुका हूँ मैं।
अच्छा।
इंडिया में जम्मू कश्मीर से लेके तेलंगाना तक मोस्ट ऑफ सारे स्टेट्स में क्रिकेट खेल चुका हूँ मैं।
अच्छा।
उसके अलावा मैं अभी भूटान जा रहा हूँ इंडिया टीम्स के साथ।
अच्छा।
उसके पहले मैं 2018 और 20 में यूएई था।
अच्छा।
यूएई में दुबई में मैंने क्लब क्रिकेट खेला है। यस फाउंडेशन के साथ मैं गया था, उनके साथ मैंने क्लब क्रिकेट खेला है। तो मैं ऑलमोस्ट राजस्थान और इंडिया में ऑलमोस्ट सब जगह जा चुका हूँ। अभी हमारा वर्ल्ड कप है टेनिस बॉल क्रिकेट का स्विट्ज़रलैंड में, तो अगर उसके लिए नाम आता है तो मे बी पॉसिबल स्विट्ज़रलैंड भी जाने को मिलेगा, वो भी क्रिकेट के थ्रू।
हाँ हाँ। अच्छा। क्या बात क्या बात है। सो, अभी आपने मेंशन किया कि आप Indian Cricket team में शामिल हुए और उनके साथ अभी खेलने जाओगे, तो जो एक अभी जो क्रिकेट का क्रेज़ चल रहा है, ipl का क्रेज़ चल रहा है, तो एक जो क्रिकेट का एंथुसियास्ट है जो आपको देख रहा है, तो आप उसको क्या एडवाइस देना चाहोगे कि उसको कैसे अपना क्रिकेट की तरफ जो पैशन है वो फॉलो करना चाहिए?
जी। जी। जी जी। अब जैसे कि जो भी अभी जूनियर लेवल पे बच्चे स्टार्ट कर रहे हैं अपना क्रिकेट या जो भी स्पोर्ट्स स्टार्ट कर रहे हैं या जिस भी जिस भी फील्ड में जाना चाह रहे हैं, तो उनके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि उनको साथ साथ स्टडीज़ को भी टाइम देना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म।
जैसे कि मैं खुद इंजीनियरिंग करते हुए मैंने स्पोर्ट्स को मैनेज किया।
अच्छा।
मैंने इंजीनियरिंग की है, राजस्थान की टफेस्ट यूनिवर्सिटी से, आरटीयू से मैंने इंजीनियरिंग की।
अच्छा।
तो मेरा उतना ही पार्ट था मेरा भी कि मैं खेल तो रहा हूँ, उसके साथ मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ।
हम्म।
तो बच्चों को ये नहीं होना चाहिए कि मैं खाली खेलूँ या मैं पढ़ूँ।
हाँ। हम्म।
बैलेंस, अगर आप अच्छा खेल भी रहे हैं या अच्छा पढ़ भी रहे हैं तो आपको स्पोर्ट्स को भी टाइम देना है, स्टडीज़ को भी टाइम देना है।
राइट।
अगर आप खाली खेलने पे ही फोकस करेंगे और मार्क्स कम आना स्टार्ट हो जाएंगे तो वो आपके गेम पे भी इफेक्ट करेगा बहुत सारी चीज़ें।
हम्म। हाँ। फिर ना इधर के रहोगे ना उधर के।
हाँ, अगर आप ये मान सकते हैं कि अगर आपको जाना ही है, स्पोर्ट्स में जाना ही है, तो स्टडीज़ कभी नहीं छोड़नी।
हम्म, हम्म। हम्म।
आपको बुक्स पढ़ते रहना चाहिए, आपको जो नई चीज़ें आ रही है टेक्नोलॉजी के साथ उसको अडॉप्ट करते करते पढ़ाई के साथ साथ स्पोर्ट्स को देखना चाहिए, ना कि खाली स्पोर्ट्स देखें ना पढ़ाई देखें।
हम्म।
अभी बहुत सारे बच्चे भी ऐसे होते हैं कि खाली पढ़ाई पे फोकस कर रहे हैं, फिर उनके साथ बाद में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी परेशानी आती है।
हाँ।
तो स्पोर्ट्स नहीं छोड़ना चाहिए। कोई भी इंडिविजुअल गेम भी खेलें, आधे घंटे के लिए खेलें, लेकिन रेगुलर खेलें। लेकिन एटलीस्ट पेरेंट्स के लिए sixty seventy percent marks enough है, वो भी खुश रहता है।
हाँ।
पेरेंट्स को परेशान नहीं करें कि हाँ सिक्सटी सेवेंटी परसेंट मार्क्स आए, इनफ है।
हम्म।
लेकिन स्पोर्ट्स में अगर फिर हंड्रेड परसेंट देना है आपको, फिर उसमें ये नहीं है कि इस इधर भी कुछ नहीं कर रहे हैं हम, उधर भी कुछ नहीं कर रहे हैं।
हाँ। हाँ, उधर भी कुछ नहीं करना। हाँ। तो एज ए cricketer आपकी दिनचर्या क्या रहती है, और अगर कोई आपसे एडवाइस लेने आता है तो आप उसको खुशी-खुशी ट्रेन करते हो या आपको लगता है कि यार ये मेरा कंपटीशन नहीं बढ़ा दे?
जी। नहीं, जैसे कि अ, मेरी दिनचर्या में ये रहता है कि मॉर्निंग ट्रेनिंग्स रहती है।
हम्म।
अ, अगर मैं जिम सेशन कर रहा हूँ तो जिम सेशन रहेगा, अगर नॉर्मल ट्रेनिंग सेशन है, ग्राउंड ट्रेनिंग है तो ग्राउंड ट्रेनिंग रहेगी।
अच्छा।
इवनिंग सेशंस के लिए हम स्किल सेशंस करते हैं इवनिंग में।
अच्छा।
प्लान करते हैं कि ओवर ट्रेन नहीं करें चीज़ों को।
हाँ, हाँ।
और ये है कि रेगुलर मैचेस खेलना इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
आप कोई सा भी गेम खेल रहे हो, उसमें जब तक आप उस मैच सिनेरियोज में नहीं गए तो आपकी परफॉर्मेंस नहीं आती।
हम्म, हम्म। अच्छा।
तो उसमें भी मैचेस खेलना ही उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना आप ट्रेनिंग कर रहे हो।
हम्म।
तो सारी चीज़ें कि रेगुलर मैचेस, पहले ट्रेनिंग है, स्किल ट्रेनिंग्स है, कोई पर्टिकुलर शॉट की प्रैक्टिस करनी है तो पर्टिकुलर शॉट्स हैं, उसके बाद मैचेस में उसको इम्प्लीमेंट करना है नेट सेशंस के बाद।
अच्छा। अच्छा।
तो वो ट्राई करेंगे, पहले नेट सेशंस में ट्राई करेंगे, फिर मैचेस में
इम्प्लीमेंट करें।
इम्प्लीमेंट करना है। तो ये रहता है। और जहाँ तक रही कोचिंग की बात तो अगर कोई मेरे से बेटर कर रहा है और कोई मेरे से सीखना भी चाह रहा है कि बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं जो बोलते हैं कि यार कि हमें इस चीज़ की पर्टिकुलर प्रैक्टिस करनी है, आप इसमें अच्छे हैं तो हमें बता दीजिए।
हम्म। हम्म।
तो हमें खुशी होती है कि एटलीस्ट सीखने के लिए आ रहे हैं और हमारा काम है कि हम जितना बताएंगे उतना नॉलेज हमारा भी बढ़ेगा कि हम उस प्लेयर के साथ अगर काम कर रहे हैं और वो कहीं खेल रहा है, कोई मेरा स्टूडेंट है, अगर वो कोई राजस्थान टीम रिप्रेजेंट कर रहा है, रणजी ट्रॉफी रिप्रेजेंट कर रहा है या इंडिया रिप्रेजेंट कर रहा है, तो मेरे लिए खुशी की बात है कि वो मेरा ट्रेनी होके और खेल रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो वो एक कहावत है हिंदी में कि गुरु गुड़ रह गए और चेले शक्कर हो गए। तो अगर चेले शक्कर हो तो ज़्यादा बढ़िया है हमारे लिए।
अच्छा। सो आपने अभी रिसेंटली मिनी ipl जैसा कुछ किया था, तो वो क्या था?
जी। आ, ये एक यूनिक प्रीमियर लीग करके एक लीग करते हैं हम, जो 2016 से हमने टेनिस बॉल से स्टार्ट की थी।
अच्छा। ओके।
उसके बाद जूनियर्स की हमने नाइट टूर्नामेंट, नाइट की लीग्स की हैं, अंडर 19 के लिए ये लीग की है।
अच्छा।
तो इस बार हमारा प्लान था कि हम इसको बड़े स्केल पे लेके जाएं, तो जिसमें ऑक्शन सिस्टम और सारी चीज़ें हो, तो जो बिडिंग हाँ जैसे होती है, तो हमने पॉइंट सिस्टम पे इसको किया था कि जो प्लेयर्स हैं एटलीस्ट उनको अपनी वैल्यू और यहाँ पर वो अवेयरनेस आए।
अच्छा। बिडिंग जैसे होती है। हम्म। अच्छा।
स्पोर्ट्स उदयपुर में स्पोर्ट्स अच्छा होता जा रहा है, लेकिन वो एक स्टैंडर्ड के प्लेयर्स आए जो इंटरनेशनल खेल रहे हैं, जो नेशनल्स खेल रहे हैं, वो उन प्लेयर्स के साथ मर्ज होके और एक, तो जो नए प्लेयर्स हैं जो स्टार्ट कर रहे हैं या जो आ, सीख रहे हैं या खेलना चाह रहे हैं, तो उनको वो लेवल पता चले, वो एक कि वहाँ पर ये हो सकता है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ।
अभी ये होता है कि यहाँ पर प्लेयर प्रैक्टिस करता है, अपनी डिस्ट्रिक्ट को रिप्रेजेंट करता है, अच्छा परफॉर्म करता है, वो जब स्टेट चैम्पियनशिप के लिए जाता है तो वो नर्वस हो जाता है क्योंकि उसने उस चीज़ की प्रैक्टिस नहीं की है।
हाँ। प्रैक्टिस ही किया, राइट।
या प्लेयर देख के बहुत सारों को ये होता है कि प्लेयर देख के कि यार बड़ा प्लेयर है, नाम का प्लेयर है, उसके साथ देख के थोड़ा सा अब अंडर कॉन्फिडेंस हो जाता है।
हम्म। राइट।
तो हम वो प्लान कर रहे थे कि प्लेयर्स को यहीं से ग्रूम करें कि वो उसको वो फील नहीं हो वहाँ जाने के बाद कि यार मैं इस लेवल पे नहीं खेला हूँ।
हम्म। हम्म।
वो जैसे ही उस लेवल पे ऐसा सोचता है कि यार मैं इस लेवल पे नहीं खेला हूँ, थोड़ा सा अंडर कॉन्फिडेंस होता है तो परफॉर्मेंस नहीं आती।
राइट।
और ऊपर लेवल पे जाने के बाद जैसे कि क्रिकेट में है तो आपको अगर चैलेंजर खेल रहे हैं, अगर राजस्थान चैलेंजर खेल रहे हैं या इंडिया चैलेंजर, आपके पास 2 से 3 मैचेस ही मिलते हैं, उन 3 मैचेस में आपको परफॉर्म करना है।
हम्म।
तो वो प्रेशर में अगर आप पहले ये सोचोगे यार इनके साथ मैं खेला नहीं हूँ, तो वो चीज़ को सोच के हमने ये प्लान किया कि प्लेयर्स को यहीं से वो स्टेज दे दें कि सारे प्लेयर्स एक एक लेवल पे आ जाएं कि कोई नेशनल खेल रहा है, कोई इंटरनेशनल खेल रहा है, कोई रणजी ट्रॉफी खेल रहा है, कोई ipl खेल रहा है।
अच्छा। हाँ। हाँ, एक एक लेवल पे आ जाए।
तो हमारे हमारा प्लान यही था कि कुछ छः से आठ रणजी ट्रॉफी प्लेयर्स हमने इनवाइट किए इसमें, जो नेशनल्स खेल रहे हैं उनको इनवाइट किया, ताकि जो बच्चे अभी सीख रहे हैं और जो उस लेवल पे हैं कि नेक्स्ट लेवल पे वो नेशनल्स खेलेंगे, तो उनको वहाँ जाने के बाद चैलेंजर्स ट्रॉफीज़ और इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आए कि यार हम इस लेवल पे खेले ही नहीं और वहाँ पे परफॉर्मेंस नहीं आए।
अच्छा। हम्म हम्म। हाँ।
तो बहुत सारे के साथ ये प्रॉब्लम होती है, तो हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने निकले हैं इस लीग के साथ।
अच्छा।
उसके बाद हम ये लीग से हम प्लान कर रहे हैं कि इंटर जो हमने इस लीग की थी उसमें से कुछ प्लेयर्स जो अच्छे थे उन प्लेयर्स को हमने जो खेलना चाह रहे थे, परफॉर्म कर रहे हैं, उनको हमने लिया, जो पेशेंट्स हैं उनको हम अलग अलग कंट्रीज़ की अलग अलग क्लब्स के साथ इनवाइट करें।
हम्म हम्म। अच्छा।
जैसे कि अभी हमने एक इंग्लैंड से क्लब आया था, उनके साथ उन प्लेयर्स को खिलाया है जयपुर में, तीन मैचेस उन्होंने वहाँ पे खेले हैं क्लब्स के साथ।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो ये प्लान कर रहे हैं हम कि बच्चे खेलें और एक स्टैंडर्ड पे के साथ अपन को वहाँ ले जाए कि वापस वहाँ से नीचे नहीं आए, कि एक एक लेवल पे खेलते ही रहे, फिर उससे ऊपर ही जाना है, उससे नीचे वापस नहीं आए।
हम्म। हाँ, राइट। हम्म। राइट।
कि आप नेशनल लेवल खेल रहे हो फिर आप वापस डिस्ट्रिक्ट पे आ रहे हो कि वहाँ पे परफॉर्म नहीं किया, आपको वापस डिस्ट्रिक्ट से परफॉर्म करके स्टेट जाना है, फिर नेशनल जाना है।
हाँ। हम्म। राइट।
तो वो एक लेवल माइंडसेट का ही खेल है स्पोर्ट्स, कि जितना अच्छा माइंडसेट होगा, घबराएंगे नहीं, तो परफॉर्मेंस आती है।
हाँ। राइट।
तो ये है उस लीग का हमारा प्लान। तो हम ये प्लान कर रहे हैं कि उस लीग को हम इंटरनेशनली, उस लीग से हम प्लेयर्स सेलेक्ट करें, उनको इंटरनेशनल क्लब्स के साथ मैचेस खेलने के लिए वो यहाँ पर आए, हम वहाँ पर जाके मैचेस खेलें।
हम्म हम्म।
जैसे कि हम यूएई जाके मैचेस खेले हैं, अ, कुछ इंग्लैंड से ऑस्ट्रेलिया से टीम्स आने वाली है नेक्स्ट फ्यू मंथ्स में, तो वो यहाँ पे आके खेलेंगी, तो बच्चों के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म सेट हो जाएगा इस लीग से।
हम्म हम्म, अच्छा। ओके। हम्म। राइट। सो हम इतने साल देख रहे थे कि जो क्रिकेट है वो मेंस वाला जो है वो गेम है, बट आजकल हम देख रहे हैं कि वुमेन भी आ रही है।
जी
तो क्या आप जो ट्रेनिंग वगैरह देते हो उसमें आप वुमेन को भी ट्रेन करते हो?
जी बिल्कुल। अभी अ, हम भी इसमें प्लान कर रहे हैं कि जो बच्चियां हैं उदयपुर की और जो बाहर की, वो ट्रेनिंग ले रही है उदयपुर में, बहुत सारी एकेडमीज़ में प्लानिंग ट्रेनिंग कर रही हैं वो ऑलरेडी, और जो हमारे पास है वो भी अच्छा कर रही हैं।
हम्म। ओके।
कुछ बच्चियां हैं जो अभी रिसेंटली में हमारी दो बच्चियां वेस्ट जोन रिप्रेजेंट करके आई हैं, दो बच्ची अभी तेलंगाना जाके मॉन्टेक्स बॉल में राजस्थान को रिप्रेजेंट करके आई हैं।
अच्छा।
तो बच्चियां आ रही है। अब इसके साथ बीसीसीआई ने भी पे स्केल सेम कर दिया है अब वुमेंस और मेंस प्लेयर के लिए, तो पे स्केल सेम हो गया है।
हम्म हम्म।
उसके बाद अभी यहाँ पर ipl हो गया है, वुमेंस का भी ipl हो चुका है, तो अभी मुंबई इंडियंस जीता है यहाँ पे वुमेंस ipl, तो बच्चियाँ उससे ज़्यादा मोटिवेशन ले रही हैं।
हाँ। हाँ।
अभी हम उदयपुर में भी प्लान कर रहे हैं कि जैसे कलेक्टर साहब ने अभी लास्ट महिला दिवस के ऊपर भी आ, काम करके एक 20 टीमों का वुमेंस का टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया था, जिसमें आरसीए के अधिकारी और सब लोग शिरकत करी थी।
अच्छा।
तो वो एक अच्छे इनिशिएट करके उन्होंने स्टैंडर्ड सेट किया था कि बच्चियाँ भी आगे आएँ, कि गांव की जैसे भी उदयपुर के 20 ब्लॉक्स हैं वहाँ की बच्चियाँ आके यहाँ पे मैचेस खेली उदयपुर में आके।
हम्म।
और हम भी प्लान करते हैं कि हमें मगर मौका मिल रहा है कि कहीं कोचिंग देने जाना है तो हम हमारी तरफ से अगर गर्ल्स की कोई टीम है उनको सीखना है तो हम हमारी तरफ से जाके उनको फ्री कोचिंग प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि वो आए।
हाँ।
जैसे कि लास्ट ईयर हमने एमजी कॉलेज के साथ काम किया था, तो इस साल वो एमजी कॉलेज की टीम ने इस साल मेडल लगाया है, थर्ड पोजीशन पे रही थी एमजी कॉलेज।
अच्छा। अच्छा।
तो यही हम प्लान कर रहे हैं कि बच्चे आ रही हैं तो उनके साथ अच्छा स्टैंडर्ड सेट करके उनको जल्दी से जल्दी अच्छे लेवल पे क्रिकेट खेलाएं।
हम्म। So before wrapping up the show मैं चाहूँगा कि आपको हमारे talkshow पर आकर कैसा लगा और एक एडवाइस आप क्या देना चाहेंगे जो लोग आपको देख रहे हैं।
तो जैसे कि हमारा एक स्लोगन है यूनिक प्रीमियर लीग का, स्टार्ट अननोन फिनिश अनफॉरगेटेबल। तो ये प्लान कर रहे हैं कि जो भी प्लेयर्स आ रहे हैं अ, हमारे थ्रू या जो भी, तो वो ऐसे ही स्टार्ट करें कि स्टार्ट अननोन और फिनिश अनफॉरगेटेबल हो जाए, तो वो ज़्यादा बेटर हो जाएगा हमारे लिए भी।
हम्म।